अबे ओय देसी तो अपनी गाड़ी ठीक कर रहा है हमारी भी कर दे यार अरे मैडम मैं कोई मेकैनिक नहीं हूँ आप एक काम करो मेरा फोन ले लो और इसे कोल कर लो मेकैनिक के पास अरे यह आप दोनों कैसे बात कर रहे हैं मेरे साथ अरे मैडम मैं तो अब तक मैंने कोई बत्तमीजी की नहीं है और तुझे बोला ही क्या है एक गाड़ी नहीं करने को कर दे मैंडम कितनी पार बताओं कोई मेकैनिक ने हूँ हम बचपन से हैं हमारा जो Pens we कर दो ह melon करते हैं अब तू गाड़ी खुद ठीक कर यह मां कहने हमें को मतलब निये हमारी जानता नियां यहां पे इंस्पेक्टर है तुझे एक मिनट में जेल में डाल देंगे अच्छा इतनी अकड कोई नहीं तुम्हारे भाई क्वास चलते हैं देखते हैं सही का साथ देगा या गल्थ का चलो भाईया अरे यानशी तुम यहाँ मैं आपको बताया था ना वो लड़का मुझसे बत्तमीजी कर रहा था उसको में लेकर आई उसाथ में आप उसे सजा दो अच्छा उसकी इतनी हमत अंदर बला उसे मैं भी तो देखो पुलिस वालेगी बैन वाद छेड़ने अंजाम क्या ह भाईया यही है वो बत्तमीज लड़का अरे सर आप भाईया इस दो कोड़ी के आदमे को सर क्यों बोल रहे हो आप तुझे पता भी को नहीं है यह आई-पियस ओफिसर अभी से एक शर है क्या आई-पियस ओफिसर तुने इनके साथ बत्तमीजी की माफी मागो अभी के अभ वर्ना मैं ऐसे बत्तमीजी कभी नहीं करती सोरी सर हमसे बहुत बड़ी गलती होगी प्लीज हो सके तो मैं माफ कर दे माफ कर दो तुमें तो शरम आनी चीए इतना गंदा बेव करते हो तुम आम लोगों के साथ तुम जैसे पुरा पुलिस परसासन बदनाम है और यह क्या तुमने अपनी बेहन को लोगों को प्रेशान करने के लिए बार बेजा हुआ क्या शरम आनी चे तुमें अगर मैं कोई गवर्मेंट ऑफिसर नहीं होता तो तुम तुम मुझे जेल में डाल देते हैं आम अदमें को साथ यह करते हो गया तुम सब मैं चीफ मिर्श्य साब क को बताऊंगा कि हमारे डिपार्टमेंट हो क्या चल रहा है उन्हों पूरी कोशिस करूँगा कि तुम सस्पेंड हो जाओ और तुमारे जैसे लोगों की इस डिपार्टमेंट में कोई जरूरत नहीं है प्लीज सर मैं अपनी बेहन की तरफ से माफ़ी मांगता हूं अरे बस तुमारी बेहन गलती करती है और तुम उसके साथ देते हो तुम अपनी बेहन की गलती में बराबर के साथ जिदार हो तुमें माफ निकर सकता मैं अगर मैंने तुम सब को छोड़ दिया ना तो पुलीज डिपार्टमेंट ऐसे बदनाम होता रहेगा सर सोरी प्लीज ऐसा मत कीजिए जब तक इन दोनों को बात करने की तमीज ने आ जाती है यह जेल में ही रहने चीए